Class 11th sets theory chapter 1 lecture 6। अगर आप क्लास 11th के स्टूडेंट हो, क्लास 10th पास कर चुके हो और शुरुआत से आप तैयारी करना चाहते हैं तो आप हमारे द्वारा बनाए गए सभी वीडियो को देख करके आप सीरियली तैयारी कर सकते हैं। अब देखिए, ये थ्योरी का जो है सेट थ्योरी का ये छठा लेक्चर है। 5 लेक्चर जो है कि हम बना चुके हैं। आप लोग उस लेक्चर को भी देख लीजिए ताकि आपको समझने में कोई कठिनाई ना हो। आप इस वीडियो के डिस्क्रिप्शन में जाइए, वहां पर प्लेलिस्ट का लिंक मिलेगा और सीरियली आप सभी वीडियो को देख करके आप संपूर्ण तैयारी कर सकते हैं। अगर आपने शुरुआत से वीडियो को देख लिया तो आप 11th का मास्टर बन जाएंगे निश्चित तौर पर। यहाँ पर हम आपको एक एक परिभाषा को सम्मिलित करने जा रहे हैं और काफी बारीकी से समझा रहे हैं, तो इसलिए सभी वीडियो को देखिए और संपूर्ण तैयारी का लाभ लीजिए। चलिए आज के इसी कड़ी में हम बढ़ते हुए, कल जो हुआ था, कल एसोसिएटिव लॉज तक हुआ था, यानी 4 गो जो है लॉ कल हो गया था। आज जो है कि पांचवा लॉ होगा, वितरण का नियम, वितरण नियम, डिस्ट्रीब्यूटिव लॉज। देखिए पांचवा नियम क्या है, वितरण नियम। वितरण का इंग्लिश होता है डिस्ट्रीब्यूटिव, नियम का क्या होता है, लॉ होता है, क्योंकि एक से अधिक नियम है तो इसलिए लॉज। अब देखिए, for any 3 sets A B and C, आप देख सकते हैं वितरण का नियम, ये पांचवा नियम है। 4 नियम यहाँ पर हम कर चुके हैं। Distributive laws for any 3 sets A B and C, Hindi हो गया कोई 3 समुच्चयों ए बी सी के लिए। अब देखिए वित्तीय वितरण का जो नियम होता है किस प्रकार से परिभाषित होता है। अगर 3 समुच्चय आपको ए बी सी दिया रहे तो वितरण का नियम किस प्रकार से परिभाषित होता है। तो देखिए पहला नियम जो है ए, इनको हम यूनियन पढ़ते हैं, U for union, A union B intersection C बराबर होता है। अब देखिए ए यूनियन है, देखिए गुना हम क्या करते हैं, जैसे ए यूनियन क्या हो गया बी, तो ए और बी को एक साथ लेंगे तो ए यूनियन क्या हो जाएगा, ए यूनियन बी, इनको साथ रख लेंगे। फिर देखिए ए किसके साथ ऑपरेट होगा, सी के साथ, तो ए यूनियन क्या हो जाएगा, ए यूनियन सी। अब देखिए बीच में क्या चिन्ह है, बीच में चिन्ह क्या है, इंटरसेक्शन का, तो इसलिए बीच में किसका चिन्ह आ जाएगा, इंटरसेक्शन का। अब ऐसा इसलिए होता है, जैसे मान के चलिए कि सिंपल तौर पर ही आप समझे, जैसे हम लेते हैं एक दो गुना दो गुना एक्स प्लस वाई लेते हैं। तो हम क्या करते हैं, दो गुना एक्स, दो गुना एक्स, ये प्लस है तो बीच में क्या देते हैं, प्लस, फिर दो गुना दो गुना ये वाई है तो हम क्या देते हैं, वाई। ऐसे होता है कि नहीं होता है? तो उसी प्रकार से देखिए जो यहाँ पर होता है वो बीच में आ जाता है, वो बीच में आ जाता है। तो उसी प्रकार से यहाँ पर इंटरसेक्शन है तो इंटरसेक्शन बीच में आ जाएगा, यूनियन है तो यहाँ पर भी यूनियन रहेगा, यहाँ पर भी यूनियन होगा। अब देखिए इनका जो दूसरा नियम है वितरण का कि A intersection B union C, A intersection B union C. अब देखिए ए इंटरसेक्शन है तो बी के साथ ऑपरेट होगा, तो ए इंटरसेक्शन क्या होगा, ए इंटरसेक्शन बी। अब ये यूनियन है बीच में तो यहाँ पर क्या आएगा, बीच में आएगा। फिर देखिए ए इंटरसेक्शन बी के साथ ऑपरेट हो चुका है, अब किसके साथ होगा, सी के साथ। तो यहाँ पर होगा ए इंटरसेक्शन सी, ये इस प्रकार से हो जाएगा। अब चलिए प्रूफ, एक को हम प्रूफ करते हैं और दूसरा को आपको स्वयं ही करना है। तो देखिए फर्स्ट में क्या होगा, मान लेते हैं कि x जो है A union B intersection C का क्या है, सदस्य है। मान लिए कि x जो है, यानी ये एक लिए ना प्रूफ कर रहे हैं तो ये एल एच एस पार्ट हो गया, ये क्या हो गया, आर एच एस पार्ट हो गया ये। तो ये एल एच एस है तो इन से हम जो है कि इस मान को पुराएंगे। तो मान लिए कि x जो है A union B intersection C का क्या है, सदस्य है, यानी इसके सेट में आएगा। तो अब देखिए x क्या होगा, A का सदस्य होगा, और यूनियन का मतलब होता है और, ओ आर और, यूनियन मतलब होता है और या, तो ओ आर और यहाँ पर हम लिख दिए और। अब देखिए एक बार x A का सदस्य होगा और एक बार क्या होगा, ई पूरे सेट का सदस्य होगा। तो x belongs to क्या करेंगे, B intersection C, ऐसा हम करेंगे। अब देखिए तो x belongs to A E है ना, तो यहाँ पर रख देंगे, ई ओ आर और है ना तो यहाँ पर और रख देंगे। फिर x belongs to B करेंगे, x किसका सदस्य होगा, B का, और इंटरसेक्शन का मतलब होता है and, A N D and. यहाँ पर इंटरसेक्शन है तो इसलिए इसके बदले हम क्या लिखेंगे, एंड लिखेंगे, ए एन डी एंड। फिर x belongs to यहाँ पर क्या है, C है, तो x belongs to क्या लिखेंगे, C। ये इस प्रकार से हम लिख दिए हैं। अब देखिए क्या करेंगे, अब यहाँ पर देखिए कि x belongs to ए है या अब x belongs to ए है, यहाँ पर x belongs to b है, तो इनको और इनको हम एक साथ रख लेंगे, रख लिए। फिर x belongs to ए है और है, और यहाँ पर x belongs to c है, तो इनको और इनको हम क्या करेंगे, एक साथ रखेंगे। ये जो एंड है यहाँ पर रख देंगे। वही गुना वाला जो अभी समझाए हैं नियम उसी प्रकार से, अगर नहीं समझ रहे तो समझिए इस प्रकार से कि ये जो है ना एक बार बी के साथ ऑपरेट होगा तो ये बी के साथ ऑपरेट हो गया, गुना के रूप में समझिए, या एक बार ये जो है किसके साथ ऑपरेट हो जाएगा, सी के साथ हो गया। और बी जो बीच में जो चीज लिखा हुआ है तो आपको लिखना होगा, तो लिख दिए। अब देखिए तो x belongs to A है या x belongs to b है, तो x A का भी सदस्य है या x जो है b का भी सदस्य है। तो x जो है ना a में भी है और x जो है b में भी है, या तो x a में है या तो x b में है। तो हम करेंगे क्या कि हम लिख सकते हैं कि x belongs to A है तो यहाँ पर a देंगे, ये जो ओ आर और है, और का मतलब हो गया union, union, U for union, तो इसलिए इस ओ आर के बदले में हम यू का चिन्ह का प्रयोग करेंगे। हम लिखा चुके हैं यू का मतलब होता है और, और ऐसे यू को पलट देते हैं, इंटरसेक्शन का मतलब होता है एंड। ये हम शुरुआत में हम बता चुके हैं, एक बार पुनः देख लीजिए, यू को और और इंटरसेक्शन को हम एंड कहते हैं। अब देखिए ये एंड है, ये ये एंड यहाँ पर पुनः लिख देंगे। अब देखिए एक्स ए का भी सदस्य है या एक्स सी का भी सदस्य है, एक्स हम क्या करेंगे निकाल लेंगे, तो निकाल लिए तो ए यहाँ पर हो गया, और का मतलब यू होता है यूनियन, तो यू रख देंगे। सी है तो यहाँ पर क्या रख देंगे, सी रख देंगे, रख दिए। अब देखिए एक्स यहाँ पर भी है, ए यूनियन बी का भी सदस्य है और एक्स ए यूनियन सी का भी सदस्य है, तो एक्स इसमें भी है और इसमें भी है, तो सम्मिलित रूप से एक साथ हम निकाल सकते हैं। तो अगर सम्मिलित रूप से निकालेंगे तो ए यूनियन बी यहाँ पर बचेगा ही। ये जो एंड है, एंड का मतलब हो गया, यहाँ पर देख सकते हैं एंड मतलब क्या होता है, इंटरसेक्शन। तो इस एंड के बदले हम इंटरसेक्शन यहाँ पर दे देंगे, इंटरसेक्शन। और ए यूनियन सी है तो यहाँ पर ए यूनियन हम सी कर देंगे और इसे कोष्ठ से हम घेर दिए।
अब हम चलेंगे ऊपर, यहाँ पर देख सकते हैं, यहाँ पर हम क्या लिए थे, x belongs to A union B intersection C ये लिए थे, x belongs to A union B intersection C ये लिए थे। इस मान को और इस मान को एक साथ हम रख दिए हैं। रखने के पश्चात अब देखिए x जो है यानी इस सेट में भी A union B intersection C में भी क्या सदस्य है, x है, और x जो है A union B intersection A union C में भी है, यानी इसका भी सदस्य x है, तो दोनों में सदस्य क्या है, x है। तो इस प्रकार से ये मान और ये मान आपस में क्या होगा, बराबर होगा। ये प्रूव्ड हो गया। होने के पश्चात अब है डिमार्गन का नियम। डिमार्गन का नियम इंग्लिश इनका होता है De Morgan's laws, De Morgan's laws, De Morgan का नियम। अब इनका देखिए किन्हीं दो समुच्चयों ए और बी के लिए डिमार्गन का जो नियम परिभाषित होता है समुच्चयों ए और बी के लिए निम्नलिखित नियम डिमार्गन का नियम कहलाता है। तो कौन सा नियम डिमार्गन का नियम कहलाता है, ये देखिए काफी इंपोर्टेंट है, ये आपको Class 12 तक पीछे करेगा, इसलिए इस नियम को समझना बेहद जरूरी है सभी छात्रों के लिए। तो डिमार्गन का नियम क्या होता है, नियम फर्स्ट है कि ए यूनियन बी, इनको पढ़ेंगे कैसे, ए यूनियन बी। अब देखिए होल होल, अब ई जो होता है यहाँ पर डैश जो रहता है तो ये क्या होता है, हम पढ़ा चुके हैं पिछले थ्योरी लेक्चर 5 में। ये जो होता है कॉम्प्लीमेंट का जो है चिन्ह है, कॉम्प्लीमेंट पूरक। तो ए यूनियन बी होल पूरक बराबर हो, होता है ए पूरक इंटरसेक्शन बी पूरक होता है। यहाँ पर देखिए वैसे सिंपल सीधा सीधी सोचिए तो ए डैश यहाँ पर डैश है तो यहाँ पर ए डैश हो गया, ये समझिए बी डैश हो गया, ऐसे हो गया। ये जो यूनियन है ये पलट जाता है, ये क्या होता है पलट जाता है। देखिए यू था तो अब पलट के हो गया इंटरसेक्शन। यही डिमार्गन का नियम है, यानी A union B, A union B whole complement, whole complement बराबर होता है A complement intersection B complement होता है। हिंदी में पढ़ना चाहेंगे तो ए सम्मिलन बी, ए सम, ए सम्मिलन बी होल पूरक। अब देखिए बराबर ए पूरक सर्वनिष्ठ बी पूरक। दूसरा इनका होता है A intersection B whole complement, ए इंटर, देखिए A intersection B whole complement बराबर होता है A complement union B complement, यानी इंटरसेक्शन रहेगा तो कॉम्प्लीमेंट अगर दोनों पर बारी बारी से चढ़ेगा तो इंटरसेक्शन यूनियन में बदल जाएगा, इंटरसेक्शन यूनियन में, अगर यूनियन है तो इंटरसेक्शन में बदल जाएगा। तो सभी छात्रों के लिए यहाँ पर जानना बेहद जरूरी है। अब देखिए प्रूफ करते हैं, तो माना कि एक को हम प्रूफ कर लेते हैं, माना कि let x belongs to A union B whole complement, मान लिए कि x जो है A union B whole complement का क्या है, अवयव है। तो कल हम बताए थे कि अगर x A union B whole complement का सदस्य है तो अगर हम कॉम्प्लीमेंट हटाएंगे, जैसे E जो है कॉम्प्लीमेंट, अगर इनको हम हटाएंगे तो x जो है A यूनियन B का सदस्य नहीं होगा। ऐसे अगर कॉम्प्लीमेंट का सदस्य है तो कॉम्प्लीमेंट जो नहीं है उनका सदस्य नहीं होगा, कॉम्प्लीमेंट हटा तो सदस्य नहीं होगा। तो उसी प्रकार से देखिए, तो यहाँ पर कॉम्प्लीमेंट हम हटा चुके हैं तो यहाँ पर डज नोट लग जाएगा, तो x does not belongs to A union B, complement हटा चुके हैं, क्यों? क्योंकि यहाँ पर डज नोट लग चुका है। अब देखिए x डज नोट एक बार बिलोंग्स टू क्या होगा, ए, फिर ये आपको क्या है यहाँ पर कि अगर x ए का सदस्य नहीं है, अगर x ए का सदस्य नहीं है, ए यूनियन बी का सदस्य नहीं है, तो निश्चित तौर पर x जो होगा b का भी सदस्य नहीं होगा। अगर x इसके यूनियन का सदस्य नहीं है तो x नो तो a का सदस्य होगा और x नो तो b का ही सदस्य होगा, b का सदस्य होगा। अब देखिए यहाँ पर यूनियन है तो यहाँ पर एंड का हम क्यों प्रयोग कर दिए हैं, क्योंकि यूनियन के लिए तो हम और का प्रयोग करते हैं, तो एंड का प्रयोग हम इसलिए कर दिए हैं क्योंकि यहाँ पर कन्फर्म होगा ही, x न तो a का सदस्य होगा और x न तो b का सदस्य होगा, क्योंकि x जो है कि इस सेट में समा ही नहीं रहा है, तो a और b का सदस्य कहाँ से होगा, इसलिए एंड कन्फर्म करता है। तो यूनियन के बदले में यहाँ पर हम एंड देंगे। अब देखिए अगर x a का सदस्य नहीं है, x a का सदस्य नहीं है, तो x जो होगा a कॉम्प्लीमेंट का सदस्य होगा। X a का सदस्य नहीं है तो x a कॉम्प्लीमेंट का सदस्य होगा। E एंड हो गया, x b का सदस्य नहीं है, x b का सदस्य नहीं है, तो x जो होगा b कॉम्प्लीमेंट का सदस्य होगा। अगर x b का सदस्य नहीं है तो x b कॉम्प्लीमेंट का सदस्य होगा।
अब देखिए एक्स ई हुआ ही, ई बिलोंग्स टू हुआ ही। अब देखिए ए पूरक यहाँ पर हुआ ही, एंड का मतलब हो गया इंटरसेक्शन, तो एंड मतलब इस इंटरसेक्शन दे दिए। अब देखिए ई बी पूरक है, बी कॉम्प्लीमेंट, तो यहाँ पर बी कॉम्प्लीमेंट दे, दे देंगे। तो इस प्रकार से देखिए शुरुआत में हम क्या लिए हैं, ये लिए हैं, तो इनको यहाँ पर हम रख दिए। अब हमको ये निकल के आया है तो इनको हम रख दिए। तो दोनों का सदस्य क्या है, एक्स, यहाँ पर भी एक्स है तो एक्स कैंसिल तो नहीं होता है। देखिए दोनों में एक्स सदस्य है, यानी इसमें भी एक्स है और इसमें भी एक्स है, तो दोनों का मान सेम है, इसलिए दोनों आपस में क्या होगा, बराबर होगा। तो A union B whole complement बराबर क्या होगा, A complement intersection B complement, proved हो गया। इसी प्रकार से आप दो को भी क्या कर सकते हैं, प्रूव कर सकते हैं। अब चलिए सम थ्योरम्स। अब देखिए कुछ प्रमेय, theorem first, theorem first. अब देखिए थ्योरम फर्स्ट में हम ए माइनस बी बराबर क्या होता है, ए माइनस बी। यहाँ पर देखिए थ्योरम फर्स्ट क्या है, ए माइनस बी बराबर, अब इस माइनस को हम हटाएंगे तो इंटरसेक्शन बी पूरक होगा। ए तो यहाँ पर हुआ ही, ये माइनस जो हटा ये क्या हो गया, ए माइनस बी, यानी ये अंतर समुच्चय है। तो ये माइनस हटा तो ये यहाँ पर इंटरसेक्शन हो गया और ये आपको क्या हो गया, बी पूरक। अब देखिए प्रमाण हम देते हैं, प्रूफ मतलब प्रमाण। लेट माना कि x जो है a minus B का क्या है, सदस्य है, x a minus B का सदस्य है। तो इसका अर्थ हो गया कि b का एलिमेंट नहीं होगा, सिर्फ किसका एलिमेंट होगा, x का एलिमेंट होगा। जो घटता है उसका एलिमेंट नहीं होता है। A में से b घट रहा है तो b का एलिमेंट तो होगा ही नहीं, सिर्फ a का होगा। X a का सदस्य होगा। अब देखिए माइनस बी, तो निश्चित रूप से x a का सदस्य होगा लेकिन b का नहीं होगा, कंफर्म है। तो इसलिए यहाँ पर लिखेंगे x belongs to a। हाँ, इस माइनस के बदले में and x does not belongs to b। देखिए x belongs to a होगा ही, इस माइनस के बदले में हमको एंड लिखना है। और x हम b घट रहा है तो x b का सदस्य नहीं होगा, तो x does not belongs to हम b देंगे। उसके बाद देखिए इनको हम यहाँ पर उतार दिए, इस एंड को हम यहाँ पर उतार दिए। अब सिंपल नियम देखिए, x अगर b का सदस्य नहीं है इसका अर्थ हो गया कि x डज नॉट है ना, बी का सदस्य नहीं है, तो x निश्चित रूप से बी पूरक का सदस्य होगा। अगर x बी का सदस्य नहीं है तो x बी पूरक का सदस्य होगा। देखिए तो वही ई डज नॉट हटाएंगे तो यहाँ पर बी कम्प्लीमेंट हो जाएगा। अब देखिए ई एक्स हुआ ही, ई बिलोंग्स टू यहाँ पर हुआ ही, ई ए हुआ ही, एंड का अर्थ हो गया इंटरसेक्शन, एंड का अर्थ क्या हो जाता है इंटरसेक्शन। अब देखिए इस एक्स को पहले ही ले चुके हैं तो यहाँ पर सिर्फ क्या बचा बी कंप्लीमेंट, यहाँ पर बी कंप्लीमेंट दे देंगे। तो इसलिए ए माइनस बी बराबर क्या हो गया A intersection B complement proved हो गया। अब देखिए theorem दो, theorem दो में for any two sets A A and B, अब देखिए पहला है theorem कि ए यूनियन बी बराबर बी, यानी ए और बी का यूनियन बी होगा, ए यूनियन बी का यूनियन क्या होगा बी, यानी ए और बी को मिला देंगे इसके एलिमेंट को तो हमको बी प्राप्त होगा, बी प्राप्त होगा। कब प्राप्त होगा? जब ए सबसेट बी यानी ए बी में समाएगा, ए का प्रत्येक एलिमेंट किस में होगा बी में। अब देखिए इनको हम जो है कि दूसरा है ए इंटरसेक्शन बी बराबर ए, कब होगा? जब ए सबसेट बी होगा। आप इनको आसानी से समझ जाइएगा। यहाँ पर पहले हम सिंबॉलिक फॉर्म में हम समझा देते हैं, उसके बाद एक एक एग्जाम्पल हम इन पर लेंगे। तो देखिए here given A subset B, A इनको सबसेट बोलते हैं, ये बी, इसका अर्थ हो गया कि ए का प्रत्येक यानी ए में जितने भी एलिमेंट हैं वो बी में है। तो क्लियरली बी सबसेट क्या होगा ए यूनियन बी। अगर ए सबसेट बी है तो B subset A union B होगा ही। क्यों होगा? क्योंकि ए का प्रत्येक एलिमेंट बी है, जब ए और बी को मिला देंगे तो बी जो है ए यूनियन बी का सबसेट होगा ही, यानी ए और बी को मिलाएंगे तो बी सबसेट होगा ही। अब देखिए अगेन मतलब पुनः माना कि एक्स जो है ए यूनियन बी का सदस्य है। मान लिए आप लोग अपने कॉपी पर लिखते चलिए, जैसे यहाँ पर लिखा हुआ है, ये आपका संपूर्ण थ्योरी है, इसलिए आप लोग लिखते चलिए, जैसे क्लास में लिखते हैं ऐसे लिखिए। तो x belongs to, इसलिए हम धीरे धीरे स्लो चल रहे हैं कि आप लोगों को लिखने में कोई परेशानी ना हो। तो x belongs to A union B हो गया इम्प्लाइज। तो अब देखिए x ए का सदस्य होगा, यूनियन है तो और x किसका सदस्य होगा, b का सदस्य होगा। अब हम इनको जो है x union B को पहले लिख लेंगे, ई और हो गया, इनको हम बाद में लिख सकते हैं क्योंकि और है। अब देखिए ए सबसेट बी आपको दिया हुआ ही है, अब देखिए इनको हम करना क्या है, तो यहाँ पर x belongs to A है तो हम x belongs to A के बदले हम b लिख सकते हैं। क्यों? क्योंकि x अगर a का सदस्य है और a का प्रत्येक सदस्य b में है तो x किसका सदस्य होगा, b का। E और हो गया x, देखिए x आपको किसका सदस्य होगा, b का, हूबहू ऐसे ही उतार देंगे। ये दो बार लिखा हुआ है तो इनको हम क्या लिख सकते हैं, एक बार। अब देखिए तो B subset A union B था, क्लियर था, एक हुआ था। अब देखिए तो यहाँ पर x, x जो है A यूनियन B का भी सदस्य है और x B का भी सदस्य है। तो देखिए A यूनियन B यहाँ पर लिख लेंगे, चूंकि दोनों का B का भी सदस्य है तो सबसेट हम B लिख सकते हैं, सबसेट B लिख सकते हैं इसको ऐसे। अब देखिए इक्वेशन एक, इक्वेशन एक एवं दो से अब यहाँ पर क्या है, B subset A union B और यहाँ पर है कि A यूनियन B सबसेट क्या हो गया, सबसेट B। तो चूंकि दोनों जो है एक दूसरे का सबसेट है, यानी B subset A union B हो गया और A union B subset B हो गया। तो ऐसा तभी होता है जैसे हमने आप लोगों को बताया था कि सबसेट के गुण में कि ए सबसेट बी हो या बी सबसेट ए हो, तो इसका अर्थ होता है ए बराबर बी। तो इसलिए आपको जो होगा ए यूनियन बी बराबर बी होगा। अगर दोनों एक दूसरे का सबसेट हो जाए, यहाँ पर बी ए यूनियन बी का सबसेट है और यहाँ पर ए यूनियन बी बी का सबसेट है, तो ऐसा तब ही संभव है जब ए यूनियन बी बी के बराबर हो। तो इस प्रकार से ये जो है प्रूव्ड हो चुका है, सिद्ध हो चुका है। अब देखिए दो को प्रूव कर लीजिए इसी प्रकार से, कुछ भी इसमें नहीं है। यहाँ पर देखिए इंटरसेक्शन है ना, तो यहाँ पर आपको ए एन डी एंड लिखना है, यहाँ पर भी ए एन डी एंड लिखना है और कुछ भी नहीं करना है। अब चलिए इनका theorem three, theorem, theorem जो है three, for any two sets A and B, यानी किन्हीं दो समुच्चयों ए और बी के लिए। इसमें देखिए ए, यहाँ पर A minus B union B, तो ये माइनस क्या है, डिफरेंस है, यानी ए अंतर समुच्चय बी।
ये अंतर समुच्चय A minus B, A difference B union B बराबर होता है ए यूनियन बी। अब चलिए इनको हम प्रूव कर लेते हैं। तो मान लेते हैं कि इस सेट में जो है एक्स एलिमेंट है, मान लिए इस पूरे सेट में एक्स एलिमेंट है, तो x belongs to A minus B union B. अब देखिए एक्स का जो क्रिया है, एक्स का क्रिया इनको हम ऐसे कर देते हैं, तो x belongs to क्या होगा एक बार ए माइनस बी, तो x belongs to A minus B, ये यूनियन है तो यूनियन के बदले में और होगा, फिर x belongs to क्या होगा, x belongs to be, ये हो गया। अब देखिए तो ये यूनियन के बदले में आ गया, x belongs to be हो गया, x यहां पर लिखेंगे, ये बिलोंग्स टू यहां पर लिखेंगे, ये a है, a ये यहां पर लिखेंगे ही। अब देखिए x अगर a minus B का सदस्य है तो इसका अर्थ हो गया सिर्फ x a का सदस्य होगा, जो संख्या घटता है माइनस बी है तो b का सदस्य नहीं होगा, तो कन्फर्म करता है। यहाँ पर ओ आर और हम नहीं लिख सकते हैं क्योंकि x a का सदस्य है लेकिन b का नहीं, यानी कन्फर्म है हम जानते हैं, तो इसलिए ए एन डी एंड लिखेंगे, x b का सदस्य नहीं है। ये ओ आर और है तो यहाँ पर ओ आर और लिखेंगे ही, और ये x belongs to b है तो यहाँ पर x belongs to b लिखेंगे ही। तो x belongs to a, तो x belongs to यहाँ पर a लिखेंगे ही। अब यहाँ पर देखिए यहाँ पर क्या करना है, तो इस सेट में क्या था, इस सेट में x a का एलिमेंट था लेकिन b का सदस्य नहीं था, लिख दिए ई ओ आर ओ आर आ ही गया, और यहाँ पर x b का सदस्य है, तो हमको क्या करना है कि इसको छांट देना है, इनको हम छांट दिए, x belongs to a और x belongs to b, यानी x a का सदस्य हो गया और x जो है अब b का सदस्य हो गया। तो x यहाँ पर लिख दिए, e belongs to लिख दिए, a लिख दिए, और का होता है यूनियन, यूनियन लिख दिए, और ये हो गया b। तो इस प्रकार से आप देख सकते हैं कि x जो है इसका भी सदस्य है, x A union B का भी सदस्य है, तो इसलिए इतना के बराबर क्या होगा, इतना होगा। दोनों को बारी बारी से यहाँ पर लिख चुके हैं, तो इतना बराबर क्या होगा, ये इतना होगा।
उसके बाद theorem 4 देखिए, theorem 4 यहाँ पर क्या है कि for any three sets A B and C. अब देखिए किन्हीं तीन समुच्चयों ए बी सी के लिए theorem 4 क्या कहता है। पहला है कि A minus B union C, A minus A minus B union C. तो सिंपल रूप से सोचेंगे तो ए माइनस ए माइनस है, एक बार बी के साथ ऑपरेट होगा तो ए माइनस क्या हो जाएगा, ए माइनस बी। अब देखिए तो यहाँ पर जो यूनियन है और यहाँ पर किस प्रकार से ऑपरेट हो रहा है, A minus B union C, तो ये यूनियन जो है इंटरसेक्शन में बदल जाएगा, इंटरसेक्शन में इसलिए बदल जाएगा क्योंकि इसमें जो हम कोई एलिमेंट एक्स मानेंगे तो ये घट रहा है ना, ये घट रहा है एलिमेंट, तो यहाँ पर जो है कि एक्स ए का सदस्य होगा लेकिन बी यूनियन सी का सदस्य नहीं होगा, तो इसलिए एंड वहां पर प्रयोग होगा, होगा। तो यूनियन जो है कि एंड में बदलेगा। तो देखिए ए और बी एक साथ आएगा अंतर समुच्चय के रूप में, यूनियन इंटरसेक्शन के रूप में बदलेगा। पढ़ेंगे कैसे, A minus B union C बराबर A minus B intersection intersection A minus C, ऐसे लिख दिया। दूसरा जो होता है A minus B intersection C, A minus B intersection C, C हो गया। अब यहाँ पर बराबर है तो यहाँ पर बराबर हम लिख देंगे। फिर ए माइनस क्या होगा, बी। तो देखिए क्या यूनियन इंटरसेक्शन में बदला था तो यहाँ पर इंटरसेक्शन किस में बदलेगा, यूनियन में। तो ए ए माइनस बी हुआ था, अब A minus A minus C होगा, हो गया। अब देखिए प्रूफ मतलब प्रमाण हो गया। प्रमाण एक में देखिए माना कि x जो है A minus B union C का सदस्य है, यानी मान लेंगे कि x इसका सदस्य है, इसका सदस्य हो गया, तो x जो है a का सदस्य होगा ही, हो गया। ये माइनस है तो यहाँ पर आपको एंड लिखना है, माइनस के लिए एंड, क्योंकि b union c घट रहा है तो x जो है b union c का कभी भी सदस्य नहीं होगा। तो यहाँ पर देखिए x minus है तो माइनस जैसे लगा रहेगा तो does not B union C होगा, यानी x ए का सदस्य नहीं है तो देखिए डज नॉट है ना, x no तो b का सदस्य होगा और x no तो c का सदस्य होगा। क्योंकि यहाँ पर डज नॉट नहीं लगा रहा था, यहाँ पर ओ आर और लिखा रहा था, क्योंकि डज नॉट है तो इसलिए x no तो b का सदस्य है और न ही c का सदस्य है, तो डज नॉट लग गया।
अब आपको करना क्या है कि x belongs to ए यहाँ पर रखना ही है, ई एंड हो गया। फिर ए जो है कि एक बार इनके साथ ऑपरेट होगा तो यहाँ पर लग जाएगा। फिर आपको जो है कि ये जो एंड है यहाँ पर एंड रह जाएगा और फिर x belongs to ए है, एक बार क्या होगा, सी के साथ ऑपरेट होगा, तो x belongs to ए लिख देना है। अब देखिए ई एंड यहाँ पर लिख देना है और ये जो है इनको यहाँ पर लिख देना है, लिख दिए। अब देखिए x यहाँ पर भी, x यहाँ पर भी, तो x ए का सदस्य है और x बी का सदस्य नहीं है, तो इसका अर्थ हो गया कि x belongs to A minus B, मतलब x ए का सदस्य है लेकिन b का सदस्य नहीं है। तो इसको हम इस प्रकार से लिखते हैं। अगर इनको हम एक्सपेंड करें तो x belongs to ए लिखेंगे और माइनस के बदले में एंड लिखेंगे, और चूंकि b घट रहा है तो x does not belongs to B ऐसे लिखेंगे, यानी इसको हम इस प्रकार से लिख सकते हैं, तो इसलिए इसको हम इस प्रकार से लिख सकते हैं। ये एंड हो गया, ये आपका क्या हो गया, एंड। अब देखिए x ए का सदस्य है और x सी का सदस्य नहीं है, तो हम यही लिखेंगे कि x belongs to A minus C, यानी x ए का सदस्य है लेकिन c का सदस्य नहीं है। तो चूंकि x a minus B का सदस्य है और x जो है कि a minus सी का सदस्य है, तो x जो है कि हम निकाल लेंगे, तो a minus B यहाँ पर लिखेंगे, एंड का इंटरसेक्शन लिखेंगे और a minus सी यहाँ पर लिखेंगे। ये इस प्रकार से हम लिख चुके हैं। तो अब देखिए चलिए चलेंगे हम शुरुआत में, इनको हम यहाँ पर लिख देंगे और इनको हम यहाँ पर हम लिख देंगे, लिख चुके हैं। अब देखिए x जो है कि इसका भी सदस्य है, x इसका भी सदस्य है, तो दोनों में सदस्य क्या है, x है, तो इसलिए ये मान और ये मान आपस में क्या होंगे, बराबर होंगे। ये प्रूव्ड हो चुका है। अब कुछ और इम्पोर्टेंट आप फॉर्मूले को देख सकते हैं जिनको आप स्वयं जो है कि सिद्ध कर सकते हैं। तो अन्य जो है कि मुख्य फॉर्मूले क्या होते हैं, वे होते हैं, पहला यहाँ पर देख सकते हैं कि A minus B union A बराबर ए होता है, A minus B intersection A minus B intersection B minus A बराबर फाइव होता है। तीसरा होता है A minus A minus B, यानी A minus A minus B बराबर होता है ए इंटरसेक्शन बी। चौथा फॉर्मूला होता है A intersection B minus C, A intersection B minus C बराबर होता है A intersection B, A intersection B, ये हो गया माइनस, और ए इंटरसेक्शन सी यानी ए इंटरसेक्शन सी ये हो गया, ई माइनस यहाँ पर आ गया। अब सिंपल रूप से दिमाग लगाइए, अगर ए को ऑपरेट करेंगे एक बार बी के साथ होगा, एक बार किसके साथ होगा, सी के साथ, ई माइनस है तो यहाँ पर माइनस हो गया। पांचवा फॉर्मूला होता है A union B minus A union B minus A intersection B.
बराबर होता है, यहाँ पर देखिए A minus B, A minus B, उसके बाद यूनियन बी माइनस ए होता है। A union B minus A intersection B बराबर होता है A minus B union B minus A होता है। ये फॉर्मूला होता है, आप लोग जो है कि इस फॉर्मूले को याद रखते जाएंगे। अब देखिए छठा फॉर्मूला होता है A union B minus C बराबर होता है A minus C union B minus C. ये काफी इंपोर्टेंट है, तो इसलिए इनको आप लोग याद करते जाएंगे। अब देखिए सातवां फॉर्मूला होता है, सातवां formula A minus B, A minus B बराबर होता है ए इंटरसेक्शन बी पूरक, पहले भी प्रूव कर चुके हैं। अब देखिए ए यहाँ पर हो ही गया, यहाँ पर माइनस बी है तो इंटरसेक्शन माइनस के बदले में इंटरसेक्शन ये बी पूरक आ जाएगा। आठवां फॉर्मूला है ए यूनियन बी, पढ़ने के लिए पहले सीखिए, A union B intersection A union B पूरक बराबर ए होता है। नौवां फॉर्मूला होता है ए यूनियन बी बराबर बी होता है, इम्प्लाइज ये कब होता है, जब ए ए सबसेट हो जाता है आपको, ए सबसेट हो जाता है आपको बी, ए सबसेट बी। तो तभी इस फॉर्मूले को हमने सिर्फ सिद्ध किया था, एग्जाम्पल नहीं दिया था। तो अभी देख लीजिए, जैसे एग्जाम्पल हम इनका लेते हैं, जैसे ए कोई सेट है, इसमें एक दो एलिमेंट है, बी कोई सेट है, इसमें एक दो तीन एलिमेंट है। तो देखिए यहाँ पर ए सबसेट बी होगा कि नहीं होगा, क्योंकि एक दो एक दो इसमें भी है, तो ए सबसेट बी हो गया। अब देखिए ए यूनियन बी कीजिए, ए यूनियन बी करेंगे तो ए यूनियन बी करेंगे तो एक दो है तो एक दो यहाँ पर लिख दीजिए, एक दो है ये है यहाँ पर तीन तीन यानी सम्मिलन कर रहे हैं तो इसके एलिमेंट इसके एलिमेंट को मिला देंगे। अब देखिए एक दो तीन किसके बराबर है, बी के बराबर, तो यहाँ पर हम बी लिखेंगे। तो देखिए ए यूनियन बी बराबर क्या हो गया, बी कब हुआ, जब ए सबसेट बी है, तो वही चीज है। अब नौवां फॉर्मूला है ए यूनियन बी बराबर A minus B union B minus A union A intersection B, ये चीज होता है। उसके बाद चलिए समुच्चयों के अवयवों की संख्या पर कुछ प्रमेय, ये काफी इंपोर्टेंट प्रमेय है। अब जो है कि एक एक्सरसाइज इसी प्रमेय पर आधारित है, इनके सभी सवाल इसी प्रमेय पर आपको बनेंगे। तो some theorems on a number of elements of sets. Theorem first है, if A and B If A and B are finite sets, यदि ए और बी क्या हो, परिमित समुच्चय हो, देन तब। अब देखिए N A union B, N A union B बराबर होता है एन ए। देखिए इनका अर्थ क्या होता है कि number of elements in the set A union B, यानी ए यूनियन बी में अवयवों की संख्या। इनको हिंदी में पढ़ना चाहेंगे तो ए यूनियन बी में अवयवों की संख्या बराबर होता है ए में अवयवों की संख्या जोड़ बी में अवयवों की संख्या माइनस ए और बी में अवयवों की, यानी ए इंटरसेक्शन बी में अवयवों की संख्या। तो एन ए यूनियन बी बराबर होगा सिंपल रूप से एन ए, एन ए हो गया, एन बी, एन बी हो गया, अब माइनस यानी ए और बी में जो कॉमन होगा तो वो दो बार जुट चुका है, इसलिए एक बार घटा देंगे, यानी minus N A intersection B. पुनः इस फॉर्मूला का एक बार याद कीजिए, एन ए यूनियन बी बराबर होता है N A plus N B minus N A intersection B, ये होता है। अब चलिए इनको हम सिद्ध करते हैं, तो कैसे सिद्ध होगा, तो देखिए ये कोई यूनिवर्सल सेट एस है, तो चूंकि ए और बी दो सेट लिए हैं तो ए और बी दो सेट हो गया। अब देखिए इसमें कौन एलिमेंट होंगे, ये जो इधर भी काटा इधर भी काटा, तो ए ए इंटरसेक्शन बी, यानी ए इंटरसेक्शन बी का मतलब हो गया कि इस पार्ट में ए का भी अवयव है और बी का भी अवयव है, बी का भी अवयव है। हाँ, ए माइनस बी का अर्थ हो गया कि इस पार्ट में वही अवयव है यहाँ से इधर तक, बी को छोड़ करके। हाँ, इस पार्ट में ये जो ए जो काट रहा है इसको, तो ई ए वाला अवयव को छांट करके सिर्फ किसका अवयव है, बी में, बी का, तो इसलिए माइनस ए कर देते हैं। अब देखिए प्रूफ मतलब प्रमाण, माना कि एन ए बराबर पी, मान लिया कि एन ए बराबर पी, यानी ए में जो है, ए में पी अवयव है, यानी ए ई पूरा में जो है पी अवयव, पी मतलब हो गया कि जो पाँच हो, दस, बीस, पच्चीस जो अवयव हो इसमें है, और बी में क्यू अवयव हो, ये जो बी हो गया इसमें कितने अवयव हो, क्यू अवयव। अब देखिए ए इंटरसेक्शन बी में आर अवयव हो, ये जो कॉमन पार्ट हुआ इसमें आर अवयव हो, तो वेयर जहां ए और बी, ए और बी फिनाइट यानी परिमित और नॉन एम्प्टी सेट, तो जहां पर ए और बी क्या है, फिनाइट यानी परिमित, नॉन एम्प्टी यानी एम्प्टी नहीं है, यानी कुछ न कुछ इसमें एलिमेंट है।
अब देखिए एन ए यूनियन बी यानी ए यूनियन बी के एलिमेंट को हम काउंट करना चाहते हैं कि ए और बी में अवयवों की संख्या क्या होगा। तो देखिए इस एलिमेंट को हमको क्या करना पड़ेगा, एक बार ही जोड़ना पड़ेगा। अगर ए के साथ एक बार जोड़ लेते हैं तो इसमें जो पांच गो एलिमेंट हो इसको भी जोड़ लेते हैं, यानी ए और बी को जोड़ लीजिए, ए और बी को जोड़ लिए, इसमें जो एलिमेंट आया उनको घटा दीजिए। क्यों? क्योंकि एक बार यह तो ए के साथ भी जोड़ा गया है और एक बार बी के साथ भी जोड़ा गया है, यानी ई अभी अब दो बार जुट रहा है, तो इसलिए एक बार घटाना पड़ता है। तो देखिए एन ए यूनियन बी बराबर क्या होगा, P minus R, P minus R. क्यों? क्योंकि देखिए ये पूरे में जो है, इस पूरे में, इस पूरे में हम क्या माने हैं, पी अवयव, और इसमें हम क्या माने हैं, आर अवयव, आर अवयव, और इस पूरे बी में यहां से यहां तक में क्यू अवयव माने हैं, इसलिए पी माइनस आर होगा प्लस या इसमें जो है कि पी माइनस आर अवयव हो गया हेन को छांट करके, प्लस आर, इस आर को जोड़ना है, यानी तीन पार्ट हो गया, एक दो तीन। तो इसमें पी माइनस आर अवयव होगा, फिर प्लस आर होगा, और इसमें क्यू माइनस आर होगा, क्यू माइनस आर होगा। अब देखिए minus R plus R, minus R plus R cut गया, ई पी बचा, ई आपको क्यू बचा, ई माइनस हुआ, ई आर हुआ, यहाँ पर लिख दिए हैं। तो पी देखिए, पी किसको माने हैं, एन ए बराबर पी है, तो पी के बदले में हम एन ए देंगे क्यू। तो देखिए एन बी बराबर क्यू, एन बी होगा क्यू के बदले में ई माइनस है तो माइनस आर। देखिए तो एन ए इंटरसेक्शन बी को हम आर माने हैं, तो यहाँ पर हम क्या देंगे, एन ए इंटरसेक्शन बी देंगे। ये हो गया। आप लोग वीडियो को रोक करके जो है कि इस फॉर्मूला को जो सिद्ध किया है इनको उतार लीजिए। इनका थ्योरम टू देखिए, कह रहे कि for any three sets A B and C, किन्हीं तीन समुच्चयों ए बी सी के लिए, अब देखिए कोई सेट जो है कि ए बी सी के लिए आपको दिया रहेगा तब क्या होता है, N A union B union C, यानी तीन समुच्चयों का जो सम्मिलन होता है उसमें अवयवों की संख्या हम किस प्रकार से निकाल सकते हैं। तो देखिए N A plus N B plus N C, यानी फॉर्मूला देखिए क्या होता है, N A union B union C का फॉर्मूला क्या होता है, N A plus N B plus N C minus N A intersection B minus N B intersection C minus N A intersection C plus N A intersection B intersection C, ये फॉर्मूला होता है। अब देखिए इनको हम सिद्ध कैसे करेंगे, तो यहाँ पर हम प्रूफ लिख दिए हैं, एल एच एस पार्ट लेंगे तो N A union B union C है, तो इनको हम ऐसे किए, ए और बी को हम ए और बी को हम एक साथ ले लिए, ये यूनियन है, यूनियन हो गया, ये सी है तो सी हो गया। अब इनको मान लीजिए कि ये पूरा मान हो गया ए, ये पूरा मान क्या हो गया ए, ये पूरा मान ये सी हो गया बी। तो एन ए यूनियन बी के फॉर्मूला पर आया कि नहीं आया, अभी जो ऊपर में हम सिद्ध किए हैं। तो आपको क्या होगा, N A union B plus N C minus N A union B intersection C होगा। ए इंटरसेक्शन बी होता है ना, ए इंटरसेक्शन बी होता है ना, उस फॉर्मूला पर बैठ गया। अब देखिए तो इनको जो है कि एन ए यूनियन बी का फॉर्मूला यहाँ पर जो होता है उनको यहाँ पर लिख दिए, तो उनका फॉर्मूला होता है N A plus N B minus N A intersection B. अब देखिए ये एन सी आपको हो गया, एन सी, हाँ, इसको भी अब तोड़ देंगे, इसको भी अब हम तोड़ देंगे। तो इनको जब हम तोड़ेंगे, देखिए इसके लिए हम आपको सूत्र लिखा चुके हैं। तो इनका सूत्र क्या होता है, N A intersection C union B intersection C होगा इनका सूत्र। क्यों होगा, क्योंकि देखिए सी एक बार ए के साथ ऑपरेट होगा, सी एक बार बी के साथ ऑपरेट होगा, ये हो गया। तो इनको हम इस प्रकार से लिखेंगे। उसके बाद ये यहाँ उतर गया, ये यहाँ उतर गया, ये माइनस यहाँ हो गया। उसके बाद ये मान यहाँ पर हो गया, ये प्लस यहाँ पर हो गया, ये एन सी यहाँ पर हो गया, ये माइनस यहाँ पर हो गया। अब देखिए ये पूरा मान आपको हो गया क्या ए, ये पूरा मान आपको क्या हो गया बी, यानी ए यूनियन बी। फिर वही N A plus N B, चूंकि माइनस गुना हो रहा है तो प्लस को क्या कर देगा माइनस। अब देखिए यहाँ पर माइनस होता है, माइनस ए इंटरसेक्शन बी, तो माइनस ई गुना हुआ प्लस कर दिया एन, ई मान पूरा ए हो गया, इंटरसेक्शन ई पूरा मान बी हो गया, इस प्रकार से हुआ मान हो गया। यहाँ पर माइनस होता है ए इंटरसेक्शन बी, तो एक जगह ए इंटरसेक्शन सी है और उसके बाद इंटरसेक्शन ये बी की जगह बी इंटरसेक्शन सी है, इनको आप रख देंगे, रख दिए और रखने के पश्चात अब सबको जो है कि उतार दिए हैं। तो ए इंटरसेक्शन सी यहाँ पर ये हो गया, ये प्लस हो गया। उसके पश्चात देखिए ये यहाँ पर इस प्रकार से लिख देंगे, क्यों यहाँ पर देखिए प्रयोग क्या है, सी दो बार प्रयोग हो चुका है, सी यहाँ पर भी है यहाँ पर भी है, तो एक बार ही सी का प्रयोग करना है। तो A intersection B intersection C ये प्रूव्ड हो गया।
अब देखिए theorem three, theorem three correct समुच्चयों ए बी सी में से ठीक ठीक किसी दो के अवयवों की संख्या, समुच्चयों ए बी सी में से ठीक ठीक किसी दो के अवयवों की संख्या के लिए जो सूत्र होता है वो होता है आपको एन ए इंटरसेक्शन बी। क्या होता है? N A intersection B plus N B intersection C plus N A intersection B minus three N A intersection B intersection C. ये फॉर्मूला होता है। कहेगा कि समुच्चय एबीसी में से ठीक ठीक किसी दो में अवयवों की संख्या निकालिए, तो इस फॉर्मूला का यूज करके आप निकाल सकते हैं। अब देखिए इनका चौथा फॉर्मूला जो होता है, इनका चौथा प्रमेय, ये फॉर्मूला हो गया, ये प्रमेय हो गया। ये प्रमेय क्या कहता है कि समुच्चयों एबीसी तथा समुच्चयों ए बी तथा सी में से ठीक किसी एक में अवयवों की संख्या, यहाँ था कि दो में अवयवों की संख्या, यहाँ पर क्या है एक में अवयवों की संख्या। तो इनके लिए क्या फॉर्मूला होते हैं, देखिए इनके लिए जो फॉर्मूला होता है वो होता है N A plus N B plus N C, N A plus N B plus N C minus two N A intersection B, A intersection B minus two N B intersection C minus two N A intersection C plus three N A intersection B intersection C, ये फॉर्मूला होता है। अब देखिए प्रमेय पांच, theorem five, N A complement union B complement बराबर होता है N S minus N A intersection B, ये होता है। प्रूफ पार्ट को यहाँ पर आप देख सकते हैं, क्योंकि इसको हम क्या लिख सकते हैं, ए इंटरसेक्शन बी का होल पूरक लिख सकते हैं। अब देखिए अगर आपको ये पूरक है तो ये किसमें से घटेगा, यूनिवर्सल सेट में से, तो पूरक क्या होगा, हट जाएगा, हट गया, प्रूव्ड हो गया। अब जो है कि प्रमेय छः, प्रमेय छः इनका मान इतना होता है, यानी एन ए पूरक इंटरसेक्शन बी पूरक बराबर होता है N S minus A union B होता है। अब देखिए फॉर्मूले, यहाँ पर अब सभी फॉर्मूले को हम एक जगह लिख दिए हैं, तो सभी छात्र इनको ध्यानपूर्वक अपने कॉपी में, अगर इतना नहीं भी पढ़ा है आप सिर्फ इस फॉर्मूले को उतार लीजिए, अपने कॉपी में याद कर लीजिए, सभी सवाल आप बना पाएंगे। एन ए यूनियन बी बराबर होता है N A plus N B minus N A intersection B. दूसरा होता है formula N A intersection B बराबर होता है N A plus N B minus N A union B, ये होता है। तीसरा फॉर्मूला होता है एन ए यूनियन बी बराबर N A minus B plus N A intersection B plus N B minus A, ये होता है।
उसके बाद चौथा फॉर्मूला होता है एन ए यूनियन बी बराबर होता है N A plus N B. अब देखिए ए इंटरसेक्शन बी बराबर फाइव ये होता है। पांचवा फॉर्मूला होता है एन ए बराबर N A minus B plus N A intersection B, ये फॉर्मूला होता है। छठा फॉर्मूला होता है N B minus A plus N A intersection B, ये होता है। यानी एन बी बराबर, देखिए एन ए बराबर क्या होता है, N A minus B, A का निकाल रहे तो ए माइनस बी और plus N A intersection B. अब बी का हम निकालेंगे, यानी बी में अवयवों की संख्या ई हो गया, ए में अवयवों की संख्या के लिए ये फॉर्मूला, बी में अवयवों की संख्या के लिए ये फॉर्मूला होगा, यानी बी में से ए घटेगा और उसका इंटरसेक्शन को जोड़ देना है। सातवां फॉर्मूला देखिए, ए तथा बी में ठीक ठीक में एक में अवयवों की संख्या ऊपर में हम बता चुके हैं, फिर भी देखिए ए तथा बी में है, वहां पर तीन सेट था, इसलिए यहाँ पर दो सेट में अगर ए तथा बी में अवयवों की संख्या कहेगा तो क्या होगा, यहाँ पर दो ही सेट है, ये होता है N A union B minus N A intersection B, ऐसे होगा। आठवां फॉर्मूला देखिए, एन ए पूरक इंटरसेक्शन बी पूरक बराबर होगा N S minus N A union B, ये होगा। नौवां फॉर्मूला होगा एन ए पूरक यूनियन बी पूरक बराबर होगा N S minus A intersection B. तो इस प्रकार से आपने यहाँ पर जो है कि सेट थ्योरी क्लास 11 के सभी थ्योरी को आप देख चुके हैं, सभी फॉर्मूले को देख चुके हैं। आप सभी पार्ट को देख लीजिए, गारंटी देता हूं कि आप, आप जो है कि मास्टर बन ही जाओगे। आप जो है कि अलेवेंथ को पढ़ा सकते हो, आपने अगर शुरू से देख लिया है तो। अब जो है कि हम दूसरे चैप्टर का जो है थ्योरी हम स्टार्ट करेंगे। दूसरा चैप्टर है रिलेशंस एंड फंक्शंस, उनका हम थ्योरी स्टार्ट करेंगे, अगले वीडियो में आएगा। तो देखिए मेरा वीडियो जो चलता है वो पार्ट वाइज चलता है, जैसे lecture one, lecture two theory के लिए ऐसे निर्धारित करते हैं। उसी प्रकार से दूसरा चैप्टर रिलेशंस एंड फंक्शंस है, तो इसमें भी देखिए, इसमें भी हम लेक्चर एक से स्टार्ट करेंगे, यानी लेक्चर एक, लेक्चर दो, यानी रिलेशंस एंड फंक्शंस के जितने भी थ्योरी होंगे उसमें हम एक दो करके कर देंगे। तो इस प्रकार से आप लोग एक से देखेंगे पुनः। अब ये जो फॉर्मूला कंप्लीट किया है फर्स्ट चैप्टर का, फर्स्ट चैप्टर का जो हम कंप्लीट कर चुके हैं, तो अब इनके जितने भी एक्सरसाइज हैं उनको जो है हम कंप्लीट करेंगे। तो इन जैसे ही एक्सरसाइज कंप्लीट होगा तब हम इनको हम पढ़ाना शुरू करेंगे। तो आप लोग सीरियली देखिए और वीडियो को अधिक से अधिक फैलाइए ताकि अन्य छात्र भी लाभ ले सके।